नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी के चिर परिचे दोस्त उपस्थित हूँ आप सभी की सेवा में एक बहदी महतोपून जानकारी को ले करके जी हाँ छाती और गले में जमे हुए कफ से एक दिन में रहत दिलाता है ये तीन चमत कारी घरेलू उपाए एक बार इस्तेमाल किया तो फिर नहीं होगी आपको खांसी चाहें जैसी भी हो सूखी हो तर हो बलगम वाली हो या फिर तेज दवाओं के सेवन के कारण चाती पर कफ जम गया हो तो अपनाना चाहिए आपको ये घरेलून उसके जो बिलकुल सुरक्षित है और इन परिस्थितियों से आराम मिलता ह लंबे समय से चली आ रही खांसी आपको पूरी तरह से दुखी कर सकती है और जितनी जल्दी हो सके आप इसे छुटकारा पाने की सोचते हैं खांसी समानिय तह जुकाम और फ्लू का साइड इफेक्ट होती है लेकिन यह एलरजी अस्थमा एसीड रिफ्लेक्स शुषक हवा और दवाओं के कारण भी हो सकती है खांसी अत्याधिक पीडा दायक और परिशान करने वाली हो सकती है इसलिए जो हम आपको बता रहे हैं इन्ही युक्तियों को अपनाए और इससे छुटकारा पाईए बदलते मौसम में खांसी जुकाम और बुखार जैसी बिमारिया होन जो छाती और गले में बलगम जमने की बिमारी है गले में बलगम जमने से हमें स्वास लेने में तकलीफ महसूस होती है तथा यह अन्य कई बिमारियां उत्पन करता है इस समस्या से छुटकारा पाने के लिए हमें दवाईओं का सेवन करना पड़ता है जो कि बहुत जल्द असर नहीं दिखाती हैं दोस्तों आज हम आपको बताएंगे च्छाती और गले में जमे हुए कफ से एक दिन में रहत दिलाने वाले तीन चमतकारी घरेलू उपाय जो आपके लिए काफी लाफकारी सावित होंगे च्छाती और गले में जमे कफ के लिए घरेलू उपायों को जानते हैं शहद और निमबू निम्बू के रस kita करने से चाती और गले में जमे हुए cup से बोहए जल्दी चुट-कारा पाया जा सकता है क्योंकि प्रियोग जीहां इस घरेलून उसके का उपयोग करने के लिए एक चमच शहद में एक चमच अधरक का रस मिला करके इसे थोड़ा गर्म कर लें और इसका सेवन करें काली मिर्च पांच से छे काली मिर्च लेकर के उन्हें बारिक पीस लें अब एक ग्लास पानी लेकर के उस में यह काली मिर्च का मिर्च डाल दें और इसे अच्छी तरह गर्म करें जब यह गुनगुना ठंधा हो जाए तो इसका सेवन करें इससे छाती और गले में जमें हुए कफ की समस्या एक दिन में दूर हो जाती है हर तरह के खांसी का है इलाज यह अद्भुत तरीका जिहा 250 मिली लिटर दूध, 125 मिली लिटर पानी, एक गाठ हल्दी का चुन और जरूरत के अनुसार गुड ले करके सभी को एक बरतर में डाल कर उबालना है और जब उबलते उबलते केवल दूध ही बाकी रह जाए तो इसे उतार लेना है फिर इसे छान कर खांसी के रोगी को खाने से सुखी खांसी में लाब मिलता है दूध में 50 पीपल डाल करके गर्म करके इसमें चीनी मिला कर रोज सुबह शाम पीने से खांसी ठीक हो जाती है शहद का उपियोग करना खांसी को दबाने का और गले की खराश में रहत पाने का एक प्रभावशाली तरीका है कई अ पूकस मेंब्रेन को आवरित करने और रहत पहुचाने में मदद करती है अगर खांसी के कारण सोने में परिशानी होती हो तो सोने के पहले शहद का सेवन करना बहुत लाफकारी हो सकता है आपके लिए सूखी खासी में पान के सादे पत्ते में 1 ग्राम अजवायन रखकर चबा करके रस निगलने से सूखी खासी मिटती है केवल अजवायन 1-2 ग्राम खा करके उपर से गर्म पानी पी कर सो जाने से भी सूखी खासी तथा दमा और श्वास रोग में शि publiहीं लाफ मिलता है फे के दर्द में यह लाव पहुंचाता है 25 ग्राम यानि की तीसी को कुचल कर 375 ग्राम पानी में उटाएं जब पानी एक तिहाई यानि के 125 ग्राम रह जाए तो उसे मल चान करके 12 ग्राम मिश्री मिला करके रख लें उसमें से एक चम्मच भर करके काढ़ा एक घंटे के अंतर से दिन में कई बार पिलाएं इससे बलगम छुड़ जाता है जब तक छाती साफ न हो जाए इससे पिलाते रहें लाव होगा जिहां दोस्तों तो यह थी आज की जानकारी आप सभी के लिए अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक और बेहदी महतो कार दोस्तों